नमस्कार दोस्तों, हरियाणा में जो ASSISTANT PROFESSOR की वैकेंसी आई है कॉलेज कैडर पे एचपीएससी के लिए जो आपकी लगभग छः सात वैकेंसी हैं इन्वायरमेंटल साइंस में और बच्चे जो हैं तभी से जब से वैकेंसी आई है लगातार अप्रोच कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं कि सर इसके लिए क्या पढ़ें, कोई नया बैच आपका इस तरीके का है जो कम्प्लीटली डेडिकेटेड हो, इसके लिए कुछ सजेस्ट करें। तो पहले तो हमने यही कहा था कि भाई सिलेबस एक बार आने दो, सिलेबस जो है आपका जब आएगा उसके बाद में जो है क्लियर कट आइडिया लगेगा, बट आपको यूजीसी नेट के सिलेबस को आधार मानते हुए अपनी प्रिपरेशन तैयारी जो है वो स्टार्ट कर देनी है। तो सेम वही चीज़ जो आप देखेंगे सिलेबस में है, डिटो है ना, सेम कॉपी पेस्ट है आपका यूजीसी नेट का सिलेबस है ना, एक वर्ड भी इधर से उधर नहीं है। हम हमेशा यही कहते आए हैं और जो बच्चा इस चीज़ को मानता है, फॉलो करता है, डेफिनेटली वो जेआरएफ तो करता ही करता है अपना, उसके साथ साथ जितने भी कॉम्पिटिटिव exam होते हैं उनमें बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। तो जिस बच्चे ने इस बात को जो है मानते हुए अपनी तैयारी शुरू कर दी होगी यूजीसी नेट के सिलेबस के आधार पर, डेफिनेटली जो उसने राहत की सांस ली होगी। तो तैयारी का सिंपल सा एक ही चीज़ है, बच्चे जो यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं हमारे बैच में, डेफिनेटली उनके पास में नोट्स वगैरह हैं, तो आ, उनका तो ये आप मान के चलिए कि जिनका पहले से नेट है और आगे वो जेआरएफ के लिए सोच रहे हैं या इस तरीके के कंपटीशन के लिए जो बच्चे ज्वाइन करते हैं उन्हें तो कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। उनके पास में प्रॉपर नोट्स हैं इन सभी टेन यूनिट्स के, जो आपके पास में हार्ड कॉपी नोट्स है, कॉम्प्रिहेंसिव जो नोट्स हैं Envirocademy के, वो सफिशिएंट हैं, है ना। डिटेल में बहुत अच्छे से जो है सारे टॉपिक कवर किए गए हैं उन नोट्स में। अगर आप उनसे गो थ्रू हो जाएँगे तो आपको कुछ भी बाहर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका स्क्रीनिंग और मेन दोनों पेपर जो है उसमें अच्छे से कवर हो जाएँगे, है ना। तो उनको तो बाहर हाथ पैर मारने की कोई ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, है ना। जो आ, आपका इलेवन बुकलेट का सेट है पेपर टू का, वो सफिशिएंट है। अब बात रही उन बच्चों की जो Envirocademy के कोर्सेज से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं किसी कारणवश, जिनके पास में हमारे नोट्स भी नहीं हैं, वो कैसे तैयारी कर सकते हैं। तो आप लोगों ने जाहिर सी बात है बच्चों, या तो नेट किया हुआ है या पीएचडी की हुई है, तो नॉलेज तो आपके पास में है, बस आपने जो है उसको रिफ़्रेश करना है। उसको रिफ़्रेश करने के लिए सिंपली हम आपको दो तीन बुक बता देते हैं, उनसे आप गो थ्रू होंगे तो आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। जैसे पी डी शर्मा की बुक आप ले सकते हैं, एम एन राव की आप बुक ले सकते हैं, ए के डे की आप बुक ले सकते हैं और गिलबर्ट मास्टर की आप बुक ले सकते हैं। ये तीन चार बुक अगर आपके पास में हैं, इनसे आप गो थ्रू हो जाएँगे तो आपका जो है बहुत अच्छे से ये जो है आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। इसके साथ साथ जो लॉ एंड लेजिस्लेशन वाला पोर्शन है उसमें सिंपली आप जो है आ, अपना इंटरनेट पे सर्च करेंगे, सारे के सारे जो एक्ट एंड लॉज हैं, रूल्स हैं, उनके पीडीएफ दिए हुए हैं, वो डाउनलोड करके आप उनसे गो थ्रू हो सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपका आ, थोड़ा सा ज्योग्राफी, जियोलॉजी, इन सबसे रिलेटेड आप पोर्शन है, उसके लिए आप क्लास नाइन से लेके प्लस टू तक की जो एन सी ई आर टी की बुक हैं जिसमें ये पोर्शन आता है आपका, है ना, ज्योग्राफी वाला, जियोलॉजी वाला, उनसे आप गो थ्रू हो जाएंगे तो आपका वो पोर्शन भी अच्छे से कवर हो जाएगा। और ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आपको जो है जाने की ज़रूरत नहीं है इधर उधर। इन्हीं तीन चार बुक से आप अगर पढ़ेंगे तो आपका पूरा का पूरा सिलेबस ये कवर हो जाएगा। पेपर का जो लेवल रहेगा वो बहुत ही आसान रहेगा। यूजीसी नेट से आप इसको कंपैरिजन नहीं कर सकते। यूजीसी नेट का पेपर जो है उसका लेवल बहुत जो है हार्ड आता है, और यूजीसी नेट का जो आजकल जो पैटर्न चल रहा है वो पैटर्न थोड़ा सा जो है क्रैमिंग बेस पे आ गया है। आपका कॉन्सेप्चुअल पेपर अब उतना ज़्यादा नहीं आता जितना पहले आता था, है ना। तो जो बच्चे आजकल पेपर दे रहे हैं वो थोड़े से घबरा जाते हैं कि भाई कोई भी exam आता है कि पता नहीं कैसा exam आएगा। तो यूजीसी नेट का जो पेपर है उससे कम स्तर का ये पेपर होगा। इसके लिए आपको मैं एक और सुझाव दे देता हूँ कि चलो ठीक है, स्क्रीनिंग के लिए तो ऑब्जेक्टिव पेपर है, आप जो है पी वाई क्यू वगैरह एक बार देख लेंगे। जो आपके दो आपके दो हज़ार अट्ठारह तक के जो आपके पी वाई क्यूज़ हैं, उसके बाद के तो जो पी वाई क्यूज़ आए हैं उन्नीस तक भी लगभग ठीक ही हैं। उनमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको देख के बच्चे डरते हैं, जिनको देख के बच्चों को लगता है कि भाई पता नहीं क्या पैटर्न चेंज हो गया है, क्या वो हो गया है, बट ऐसा कुछ हालांकि है नहीं, बट वो डायरेक्ट जो है सोर्सेज से पिक किए हुए हैं, उसका क्वेश्चन बनाया हुआ है। उसमें ज़्यादा कोई इस तरीके का कॉन्सेप्ट नहीं है। कई क्वेश्चन तो आपने इस तरीके के देखे हैं कि जो यूजीसी के नेट के पेपर में आते हैं उनके कोई सिर पैर ही नहीं है, है ना। अगर आप जिसको सही पता है वो आ, उस कॉन्सेप्ट पे बेस ना हो कि किसी बुक से जो है लाइन उठा के क्वेश्चन उन्होंने बनाया हुआ है, है ना। तो हाँ, इससे कंपैरिजन नहीं करने का पेपर का। पेपर जो है इससे पचास परसेंट मान के चलिए आप, है ना, चालीस परसेंट मान के चलिए कि कम ही लेवल का होगा। सब्जेक्टिव पेपर की तैयारी के लिए मैं आपको एक और सजेशन दे सकता हूँ, जैसे कि 2012 से पहले यूजीसी नेट का जो पेपर होता था वो दो पेपर होते थे सब्जेक्टिव, जो सब्जेक्ट के, है ना। टोटल तीन पेपर होते थे। पहला पेपर तो आप छोड़ दी दीजिए, ठीक है, वो तो सभी के लिए कॉमन था। उसके बाद में सब्जेक्ट के दो पेपर होते थे, पेपर टू ऑब्जेक्टिव होता था, पेपर थ्री जो है वो सब्जेक्टिव होता था। तो अब 2012 से पहले के जो है थर्ड पेपर को डाउनलोड कर लेंगे, और उसमें आपको जो है कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे और उसके नीचे लाइंस दी हैं, है ना, कि आपने इतनी लाइंस लिखनी है इस क्वेश्चन के लिए। तो उससे एक आपको एक अभ्यास हो जाएगा, एक प्रैक्टिस हो जाएगी आपको कि आप उस तरीके का क्वेश्चन में इतनी लाइन लिख पा रहे हैं। आप यूपीएससी के पेपर के साथ भी ऐसा कर सकते हो, बट यूपीएससी के जो पेपर होते हैं उनका लेवल थोड़ा हाई होता है, है ना। अलग-अलग तरीके के जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इससे बेहतर ये है कि आप यूजीसी नेट इन्वायरमेंटल साइंस का 2012 से पहले के जो पेपर हैं वो डाउनलोड कर लेंगे, थर्ड पेपर, और उनको डाउनलोड करके जो है आप उनसे थोड़ा अभ्यास करेंगे। जैसे कि भाई फ्लेम फोटोमेट्री क्या है, उसका प्रिंसिपल क्या है, उसकी एप्लीकेशन क्या है। मान लीजिए क्वेश्चन है, उसके नीचे उतनी ही लाइन दी होंगी, है ना, आप उन लाइंस को जो हमें कंप्लीट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, आप उतना लिख पा रहे हो कि नहीं लिख पा रहे हो, है ना। इस तरीके से आप इस पेपर का अभ्यास कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे बहुत ईजिली, ये आपके आ, इस पे होंगे, क्या नाम, इंटरनेट पे आप सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे। तो मैंने आपको जो बुक्स बताई हैं वो बुक्स से आप गो थ्रू हो जाएंगे, इस तरीके से थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे। मुझे लगता नहीं है कि आप लोगों में से जो बच्चा अच्छे से तैयारी आ, कर रहा है उसका ये एग्ज़ाम रुकेगा। हालांकि कंपटीशन है, आ, सीट जो है आपकी छः सात ही हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो बेहतर करेगा उसका जो है सिलेक्शन होगा। बट इस तरीके से अगर आप चलेंगे तो आपका डेफिनेटली तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो जिनके पास में Envirocademy के नोट्स हैं कॉम्प्रिहेंसिव, उनको तो बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप उन्हीं नोट्स को गो थ्रू हो जाएंगे। जिनके पास में नोट्स नहीं है वो इस तरीके से अपनी तैयारी को जो है अच्छे से कर सकते हैं, उस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, इस पेपर से रिलेटेड आपको कुछ और जानकारी चाहिए कि कैसे बेहतर हम और कुछ कर सकते हैं, तो डेफिनेटली जो है आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सभी को हमारा नंबर पता ही है। आप बस दिल लगा के तैयारी कीजिए। हमारी शुभकामनाएं हमेशा आप लोगों के साथ में है, हमेशा रहेगी। God bless you, take care बच्चों।